हेलो प्रैंट्स मैंने कल जो आपको ड्रैगन फूर दिखाए थे रेड कलम में वो आज पूरी तरह पक चुके हैं और मैं आप आपको ये तोड़कर और काटकर पूरी तरह दिखाने जा रहे हूं और ये भी देखो पूरी तरह से पक चुका है और ये तोड़ने भी बहुत आसान होते हैं इसको मैं ऐसे गुमाकर और तोल लेती हैं बस ये पूरी तरह से पक कर तयार है और इसके प्लांट्स ऐसे होते हैं और इस प्लांट्स को पूरे चार साल के बाद फुरूट्स आया हैं चार साल इंतजार करने के बाद जो फुरूट्स मेरे को मिला हैं ये दीखिए मैंने अपनी प्लेट में पहले से ही काट कर अक्स छोड़ा है अब मैं आपको दिखाऊंगे ये अंदर से कैसे बती है इसमें बहुत सारा केल्शियम, मुझनीशियम, आयरेन और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं एंटी केल्सर तत्व होते हैं इसमें और ये जो पल्प है इसको हम खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं खाने के लिए पहुत सारे इसका मिनरल्स होते हैं